Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो ध्यान दीजिएगा, the curves the circumference of the base of a cylinder is 88 centimetre. तो इसके Base का सर्कमफ्रेंस दे दिया है। सर्कमफ्रेंस मतलब क्या होता है? Perimeter of the base. Circle के केस में पेरीमीटर जो होता है सर्कल का, उसके लिए हम यूज करते हैं सर्कमफ्रेंस वर्ड का। ठीक है, सर्कमफ्रेंस मतलब कि पेरीमीटर। तो ये दे दिया है 88 सेंटीमीटर। ये जो चारों तरफ की जो लंबाई है वो दे दिया है कितना, 88 सेंटीमीटर। आगे बोल रहा है and its height is 15 centimetre. तो इसकी height जो है कितना है, 15 सेंटीमीटर है, यहां से लेकर यहां तक। ठीक है, find its curved surface area and total surface area. यहां पर यदि आपको केवल फाइंड करना होता curved surface area, तो यहां पर जरूरत नहीं थी Radius फाइंड करने की, क्योंकि आप डायरेक्टली टू पाई आर, ये तो पूरा टू पाई आर दिया ही है। 88 मतलब क्या, ये सर्कमफ्रेंस दिया है ना सर्कल का, तो ये इक्वल होता है टू पाई आर के, तो two pi r into h, h तो पता ही है, आप तुरंत निकल जाता है curved surface area. लेकिन आपको निकालना है total surface area भी, इसीलिए इसका Radius निकालना जरूरी है, क्योंकि इसमें अब पाई आर स्क्वायर का यूज करना है। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हम ये वाली Radius मान लेंगे और Radius फाइंड करना ही पड़ेगा, तभी आपको ये पाई आर स्क्वायर इसकी एरिया निकलेगी और ऊपर वाले की भी एरिया निकलेगी। चलिए सॉल्व करते हैं। तो सिंस दिया हुआ है circumference, circumference of the base of the cylinder कितना दिया हुआ है, 88 सेंटीमीटर। इसका मतलब कि दिया हुआ है two pi r equal to 88। It implies, देखिए पाई की वैल्यू इसमें दिया नहीं है, तो हम पाई की वैल्यू जो है ट्वेंटी टू बाई सेवन यहाँ पे यूज कर लेंगे, into r equal to eighty eight। अब यहाँ पे ट्रांसपोज कर लीजिए, तो आर बराबर हो जाएगा कितना, 88 मल्टीप्लाइड बाई सेवन। जो डिनोमिनेटर में रहता है उसे मल्टीप्लाई करते हैं और जो न्यूमरेटर में रहता है उसे डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू ट्वेंटी टू, यहाँ हो जाएगा देखिए टू से कटेगा तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर, फिर टू से कटेगा टू इलेवन जा, और टू से कटेगा तो ये ट्वेंटी टू हो जाएगा, फिर इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और सेवन टू जा फोर्टीन, मतलब कि आगे आपका Radius इक्वल टू फोर्टीन सेंटीमीटर। अब यहाँ पे निकाल लेंगे now curved surface area.
Equal to क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच। यहाँ ध्यान दीजिएगा टू पाई आर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है, टू पाई आर की वैल्यू एटी एट है, तो डायरेक्टली आप निकाल लेंगे eighty eight multiplied by H की वैल्यू कितना है हमें पता है फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो लिख दीजिए फिफ्टीन, दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, मिलेगा आपको फिफ्टीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी का zero, one twelve carry over and fifteen eight जा one hundred twenty और one hundred twenty and twelve, one hundred thirty two, one hundred thirty two, तो one thousand three hundred twenty centimetre square. This will be the area of curved surface. Okay, अब निकालेंगे total surface area. Also the total surface area, total surface area of the cylinder. तो total surface area जब निकालना होगा तो इसकी जगह पे हम लिखेंगे टू पाई आर, जो हमारा फॉर्मूला होता है आर प्लस एच, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पर देखिए आर की जरूरत पड़ गई ना, इसलिए हम आर को निकालें। तो two pi R, two pi R की वैल्यू तो हमें दिया हुआ है, तो हम क्यों इसको मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए टू पाई आर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है two pi R eighty eight, या फिर यहाँ से देख ले सकते हैं आप, टू पाई आर की वैल्यू दे दिया है एटी एट, तो डायरेक्टली यहाँ पर लिख दीजिए eighty eight multiplied by R plus H. R आपकी वैल्यू है फोर्टीन सेंटीमीटर, यहाँ लिखेंगे फोर्टीन प्लस ये फिफ्टीन सेंटीमीटर, यहाँ लिखेंगे फिफ्टीन, ठीक है। अब यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ मिलेगा eighty eight multiplied by fourteen plus fifteen कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा ट्वेंटी नाइन। ओके, तो अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तो यहाँ पर करेंगे एटी एट से मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन में, तो एट नाइन जा सेवेंटी टू का two, seven carry over, eight two जा sixteen, sixteen and seven, sixteen and seven twenty three. अब यहाँ एट एट वही आएगा सेम टू सेम, तो हो जाएगा टू थ्री टू, यहाँ पर आएगा two three two five one three two five and two, means आ जाएगा two thousand five hundred fifty two centimetre square. This will be your surface area, और ये आपका भी हो जाएगा curved surface area. तो दोनों आपके आंसर हैं। Okay, thank you so much for watching, bye.